दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल VINAY STUDY CAN में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं युक्ति संगत तर्क लेकर आया हूं, जिसमें हम देखेंगे व्यवस्थित क्रम, है ना, sitting arrangement जिसे बोला जाता है, इससे संबंधित कुछ प्रश्न जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं cg set के लिए। ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, एक व्यवस्थित क्रम से पूछा जाता है। तो चलिए आइए इस वीडियो सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न दोस्तों, गंगा, यमुना, सरस्वती, कोसी और सोन पांच नदियां हैं। गंगा यमुना की अपेक्षा छोटी है परंतु सोन से बड़ी है। सरस्वती सबसे बड़ी है। यदि कोसी यमुना से कुछ छोटी है परंतु गंगा से कुछ बड़ी है, तो सबसे छोटी नदी कौन सी है, अब आपको बताना है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि पांच नदी दिया गया है। अब उसको आप व्यवस्थित क्रम में इसको अरेंज करना है, उसके बाद इसका आंसर आपको ढूंढना है। तो चलिए दोस्तों ढूंढने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर एक जो टर्म्स दिया गया है उसको देखते हैं। गंगा यमुना की अपेक्षा छोटी है, तो यमुना की अपेक्षा छोटी है कौन, गंगा, परंतु सोन से बड़ी है, है ना। तो सोन से बड़ी है मतलब सोन का जो चांस है वो हम अरेंज करते हैं, देखते हैं। तो सरस्वती सबसे बड़ी है, तो सरस्वती नदी सबसे बड़ी है, तो सरस्वती सबसे सामने रखते हैं, सरस्वती सबसे बड़ी है, चलिए ठीक है। और उसके बाद बोला गया है कि गंगा यमुना की अपेक्षा छोटी है, तो इसके बाद जो है गंगा यमुना की अपेक्षा छोटी है, तो यहाँ पर और यहाँ पर यदि कोसी यमुना से छोटी है तो यहाँ पर आएगा यमुना, यमुना के बाद आएगा कोसी सबसे छोटी है, तो कोसी से छोटी कौन है, कोसी, उसके बाद आएगा गंगा, उसके बाद आएगा सोन। ये क्रम होगा दोस्तों। तो इसके अनुसार इसका जो आंसर निकल कर आ रहा है वो सबसे छोटी कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी सोन। ठीक है, सोन सबसे छोटी है। इसको आप अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। सुशीला सुधा से लंबी है लेकिन पुष्पा से छोटी है। पूनम रिंकी से छोटी है और रिंकी सुधा जितनी लंबी नहीं है। यदि सभी एक पंक्ति में अपनी ऊंचाई के अनुसार खड़ी हो तो सबसे लंबी कौन होगी।
अब आपके अनुसार इसका उत्तर क्या होगा? तो इसमें ऊंचाई के क्रम को आपको व्यवस्थित करना है, है ना। तो इसमें पूछा है सबसे लंबी कौन है। तो प्रश्न को एक बार और पढ़ते हैं। पूनम रिंकी से छोटी है, है ना, पूनम रिंकी से छोटी है। उसके बाद बोल रहा है रिंकी सुधा जितनी लंबी नहीं है, यदि सभी पंक्ति में अपनी ऊंचाई के अनुसार खड़ी हो तो सबसे लंबी कौन है। तो इसको अरेंज करते हैं, है ना। तो इसमें सबसे छोटी तो बोला गया है उसके अनुसार कौन है, पूनम है, पूनम सबसे छोटी है। उसके बाद देखें, इसके बाद रिंकी है, इसके बाद देखें रिंकी के बाद यदि हम देखें तो रिंकी के बाद सुधा, सुधा से बड़े जो होगा सुशीला, और सुशीला से सबसे बड़ा कौन होगा, पुष्पा होगी। तो इसका आंसर जो है वो निकल के आएगा ऑप्शन नंबर ए। इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए। तीसरा प्रश्न देखते हैं, गोपाल कृष्ण से छोटा है, है ना, गोपाल कृष्ण से छोटा है, मोहन गिरधर से लंबा है, गोपाल मोहन से लंबा है, कृष्ण मुरली से छोटा है, तो सबसे लंबा और सबसे छोटा क्रम कौन सा है? तो आप इसको पहले अरेंज कीजिए। तो प्रश्नानुसार देखें तो सबसे बड़ा जो होगा मुरली होगा, उसके बाद कृष्ण, उसके बाद गोपाल, उसके बाद मोहन और गिरधर। तो सबसे जो बड़ा होगा वह होगा या लंबा होगा वो होगा मुरली, है ना। सबसे लंबा कौन होगा, मुरली। उसके बाद सबसे छोटा कौन होगा, गिरधर। इसको आप अरेंज कीजिएगा एक बार, उसके बाद इसका आंसर निकलेगा मुरली और गिरधर, ये ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए पांच flat A B C D एवं ई इस प्रकार है कि ए के ऊपर ई, बी के नीचे सी, ए के नीचे बी और सी के ऊपर डी है। सबसे नीचे कौन सा प्लेट है? तो आप इसको अरेंज कीजिए, है ना। तो सबसे ऊपर जो है तो ए के ऊपर ई है, है ना। तो चलो अरेंज करते हैं, ए के ऊपर ई है, ए के ऊपर क्या है, ई है। फिर बोल रहा है बी के नीचे सी है, बी के नीचे सी है।
ये बी पहले अरेंज करते हैं, फिर आगे देख लेते हैं। ए के नीचे बी है, ए के नीचे बी है, ए के नीचे बी आ गया। सी के ऊपर डी है, तो सी के ऊपर डी है तो सी यहाँ पर आएगा डी और डी के नीचे आएगा सी। तो सबसे नीचे कौन होगा? इस प्रकार हम इसको अरेंज करते हैं। तो अरेंज करने के बाद हमको ये मिला, तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो होगा सी। सबसे नीचे कौन सा है? सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसी मेज पर पांच विषय की पुस्तकें निम्न प्रकार रखी गई है। अर्थशास्त्र गणित के ऊपर है, तो आप इसको अरेंज करके देखिए, है ना। अर्थशास्त्र जो है इकोनॉमिक्स है वो किससे ऊपर है? मैथ्स के ऊपर। थोड़ा दूर में करते हैं ताकि बीच में कोई ना आए। संस्कृत हिंदी के नीचे है, तो यहाँ पर संस्कृत रख लेते हैं, इसके नीचे है ना, इसके नीचे मतलब इधर रख लेता हूँ। संस्कृत हिंदी के नीचे है तो ये हिंदी है ना। हिंदी के ऊपर गणित है तो हिंदी के ऊपर गणित है, ये सही है। विज्ञान संस्कृत के नीचे है, विज्ञान संस्कृत के नीचे है, तो यहाँ पर साइंस, ठीक है, ये क्रम है, ऐसा क्रम है बता दूं ये है ना। नीचे है तो सबसे नीचे कौन है? तो सबसे नीचे साइंस ही है, ऑप्शन नंबर डी है ना। ये तो काफ़ी इजी था। अब आगे देखते हैं। एक पंक्ति में राम का क्रमांक दोनों ओर से पांचवा है, तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, है ना, दोनों ओर से पांचवा है। तो इसका एक फार्मूला होता है, पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या बराबर होता है दोनों ओर के स्थान का योग ऋण एक। तो पंक्ति में दोनों तरफ पाँच पाँच है, है ना, तो फाइव प्लस फाइव है ना, और इसको एक घटा देना है, तो इसका जो स्थान होगा वो होगा नौ। तो इसके अकॉर्डिंग जो आंसर निकल कर आ रहा है वो आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, उसके बाद देखते हैं सातवां प्रश्न। तो इसमें दिया है सातवां प्रश्न में, एक पंक्ति में मोहन दाएं से पंद्रहवा है और बाएं से सोलहवां है, तो कितने व्यक्ति और शामिल किए जाए कि कुल पचास व्यक्ति हो जाए, है ना। अब इसको देखना है, तो सबसे पहले फार्मूला सेम फार्मूला लगाएंगे, है ना। तो फार्मूला तो सेम लगेगा, पिछला वाला जो फार्मूला है पंद्रह है और सोलह है ऋण एक, इसका मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया ये तीस, है ना। अब कितना जोड़े कि वो कि ये पचास हो जाए, है ना। तो इसमें हम क्या जोड़ेंगे, बीस जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, है ना। सिंपल टच, सिंपल सा है कि पचास में तीस घटाएंगे तो कितना आएगा, बीस। तो इसके अनुसार इसका आंसर क्या आएगा, बीस। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अब आठवां प्रश्न देखते हैं।
आज का लास्ट प्रश्न, रेलवे आरक्षण सूची में श्याम का स्थान ऊपर से इकतीसवां तथा मोहन का स्थान नीचे से तीसवां है। यदि दोनों की स्थिति बदल दी जाए तो मोहन की स्थिति के नीचे स्थिति के नीचे इकचालीस हो जाती है और दोनों के बीच आरक्षण सूची में कितने व्यक्ति हैं, तो आपको ये बताना है। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे, इसका एक फार्मूला होता है, प्रारंभिक तथा परिवर्तित स्थान के बीच मौजूद व्यक्तियों की संख्या, मोहन का परिवर्तित क्रम प्रारंभिक क्रम माइनस एक। तो इसमें देखें पहले मोहन का क्रम कितना था वो और अभी जो है, तो पहले जो था उसका स्थान तीसवा था और अभी इकचालीस, तो हम क्या करेंगे इकचालीस है ना में हम क्या घटाएंगे, इकचालीस में हम तीस घटा देंगे तो कितना आएगा, ग्यारह आएगा। ठीक है, अब उसमें भी एक घटाना है फार्मूला के अनुसार, तो ये जो आएगा दसवां है ना, तो इसका जो आंसर निकल कर आ रहा है वो होगा दसवां ए, इसका करेक्ट आंसर है, है ना। काफ़ी इजी था। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों आप कमेंट करके बताइए। इस प्रकार के वीडियो के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Thank you दोस्तों।